सो गाइस आज की वीडियो में ना तीन ऐसी बाइक्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ जिन बाइक्स के लिए आपको वेट करना चाहिए। एंड वो जो बाइक्स है ना भाई, कुछ तो इस महीने में आ रही है एंड कुछ जो है इस साल के एंड तक आपको देखने को मिल जाएगी। सो वीडियो जो है एंड तक जरूर देखना ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से मिल जाए। बाकी चलेगा इस आपको बता देता हूँ इन तीनों ही बाइक्स के बारे में। वैसे कुछ लोग जो है समझ जाएंगे किन बाइक्स के बारे में बात करना चाह रहा हूँ, बट जिनको नहीं पता भाई वीडियो आप कंप्लीट देखना, पता चल जाएगा। फर्स्ट नंबर पे जो बाइक आती है वो आती है भाई यामा की तरफ से M T zero three. Recently जो है यामा ने अपने डीलर्स को शोकेस किया था इन बाइक्स को, और यहाँ पे एम टी जीरो थ्री नहीं, M T zero seven, M T zero nine भी जो है आने वाली है। और ये जो बाइक्स है ना अभी इंडियन मार्केट में अप्रैल के एंड तक जो है आपको देखने को मिल जाएगी। इनकी जो डिलीवरीज है ना वो भी जो है जल्दी स्टार्ट कर देगी कंपनी। एम टी जीरो थ्री के बारे में आपको बता दूँ, एम टी जीरो थ्री में आने वाला है twin cylinder three hundred C C का इंजन, जो कि एक तरह से काफ़ी बढ़िया पावर देता है। उसी के साथ माइलेज भी जो है आपको लगभग थर्टी थर्टी फाइव तक दे देगा। उसी के हिसाब से लाइक जो बाइक का जो लुक्स है वो भी काफ़ी बढ़िया है। इसकी जो प्राइस है ना वो चार लाख तक जाएगी ऑन रोड। एंड ये जो बाइक है इंडियन मार्केट में इस आ, महीने के जो है एंड तक आ जाएगी। तो आप लोग जो है इस बाइक के लिए वेट कर सकते हो। एंड ये जो बाइक है टक्कर देने वाली है भाई आपकी आर आर थ्री टेन वगैरह, या फिर बोल सकते हो अदर जो three hundred four hundred C C bikes हैं उनको, क्योंकि वैसे तो कोई खास इसका कंपटीशन है नहीं इंडियन मार्केट में किसी बाइक से, क्योंकि इंडियन मार्केट में क्या है ज़्यादा बाइक्स हैं नहीं three hundred C C, four hundred C C में डोमिनार आती है, बट उससे इसकी टक्कर नहीं है। ये जो है उससे भी फाड़ है, क्योंकि भाई यामा के इंजन है, यदि थ्री हंड्रेड सी सी है ना ये, तो ये फोर हंड्रेड सी सी तक को जो है टक्कर देने वाली है। तो ऐसी कोई भी खास जो है बाइक नहीं है जिसको ये डायरेक्ट टक्कर दे पाए। तो यहाँ पे एम टी जीरो थ्री जो है ना एक अलग ही सेगमेंट बनाने वाली है। तो चलो यार इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। अभी सेकंड बाइक के बारे में बात कर लेते हैं जो कि इंडियन मार्केट में इसी महीने के एंड तक आने वाली है। तो जो सेकंड बाइक है वो है इस यामा की तरफ से ही, यामा की R three B S six. B S four variant जब से डिसकंटिन्यू है तब से जो है कोई अपडेट नहीं था, लेकिन फाइनली जो है अब आर थ्री भी आने वाली है। आर थ्री और जो है एम टी जीरो थ्री का सेम इंजन होने वाला है, वही थ्री हंड्रेड सी सी का ट्विन सिलेंडर इंजन जो कि ज़बरदस्त पावर देता है एंड माइलेज वगैरह काफ़ी बढ़िया है। ड्यूअल चैनल एबीएस आपको इस बाइक में मिल जाएगा, एलईडी हेडलैम्प्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे, सीट वगैरह जो है सेम एम टी जीरो थ्री की तरह ही। उसके बाद जो है टायर साइज वगैरह भी ऑलमोस्ट सिमिलर जो पहले एम आर थ्री में आता था वही। डिजिटल मीटर आपको इस बाइक में मिल जाएगा। एंड ये जो बाइक देख रहे हो सेम टू सेम यही इंडियन मार्केट में आपको देखने को मिलेगी। तो ये जो बाइक है ना भाई सीरियसली इंडियन मार्केट में आ गई तो एक तरह से जो है ना तूफान आ जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई इसके जो फैंस हैं ना वो वेट कर रहे हैं करीबन एक से दो साल से, क्योंकि तब से जो इसका कोई अपडेट नहीं था एंड अब फाइनली आ रही है। तो भाई लोग इसके लिए पहले से बुकिंग करा के बैठे हैं, भाई आए तो दे देना सबसे पहले, वो भी ऐसे ऐसे फैंस बैठे हैं। तो अब जो है ना आर थ्री के लिए ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है, इस महीने के एंड तक जो है आपको आर थ्री देखने को मिल जाएगी। इसकी जो एक्सपेक्टेड प्राइस है ना वो भी लगभग मान सकते हो आप three lakh sorry four lakh thirty thousand से नीचे नीचे जो है रहेगी and four lakh twenty thousand से ऊपर। सो मान सकते हो चार लाख बीस हज़ार, चार लाख तीस हज़ार के करीब इसकी प्राइस जाएगी। सो आप लोग जो इसके लिए वेट करो, ये भी जो इस महीने के एंड तक आ जाएगी। तो आप लोग मेरे को बताओ आर थ्री के लिए ज़्यादा वेट करना चाहोगे या फिर जो है एम टी जीरो थ्री के लिए? वैसे दोनों ही बाइक्स में सेम इंजन आता है, सेम पावर आती है, सेम स्पेक्स है, बस लुक्स का फ़र्क है। ये फुल फेयरिंग बाइक है, एम टी जीरो थ्री जो है नेकेड स्पोर्ट्स बाइक है। तो बस इतना सा फ़र्क है, बाकी कोई ख़ास ज़्यादा फ़र्क नहीं है।
तो चलिए गाइस अभी बात करते हैं थर्ड बाइक के बारे में। थर्ड एंड जो इस वीडियो की लास्ट बाइक। तो जो लास्ट बाइक है गाइस वो भी फुल फेयरिंग बाइक होने वाली है। एंड ये जो बाइक है ना इसके लिए तो भाई मतलब पूरा मेरा चैनल ही वेट कर रहा है कि भाई कब आए कब ना आए। तो आपको बता दूं मैं बात कर रहा हूं अभी बजाज की तरफ से आने वाली all new Pulsar RS two hundred new model के बारे में। सो इस ये बाइक भी जो इंडियन मार्केट में इसी साल आ जाएगी, इस साल के मिड तक मतलब जुलाई के आसपास जो आपको देखने को मिल सकती है। इस बाइक में भी आपको ढेर सारे नए चेंजेस देखने को मिलेंगे। लाइक यहाँ पे नए एलईडी हेडलैम्प्स आपको देखने को मिल जाएंगे, उसके बाद डुअल चैनल एबीएस आपको देखने को मिलेगा। एंड इस बाइक में आपको नए कलर्स वगैरह, नया लुक्स वगैरह, नया टीएफटी मीटर आपको इसमें देखने को मिल सकता है, या फिर जो है हो सकता है फुली डिजिटल मीटर आपको इसमें मिल जाए। तो ढेर सारी ऐसी जो है इसमें चेंजेस लाइक देखने को मिलेंगे आपको, ढेर सारे ऐसे ही जो है चेंजेस मिल जाएंगे। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई, बजाज से जो है जितना एक्सपेक्ट करोगे ना उतना ज़्यादा लाइक आप सैड हो सकते हो, तो ज़्यादा एक्सपेक्ट तो करना मत। बट हाँ ये नॉर्मल यूएसडी सस्पेंशन वगैरह, नए कलर्स वगैरह, नए एलईडी हेडलैम्प्स वगैरह, ठीक है, एंड ड्यूअल चैनल एबीएस, नया टीएफटी तो नहीं, बट हाँ फुली डिजिटल मीटर जरूर मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें तो आपको नई आर एस टू हंड्रेड में मिल ही जाएंगी। उसके बाद आपको बता दूँ लॉन्च एंड जो इसकी प्राइसिंग के बारे में, सो भाई लॉन्च होने वाली है जुलाई में एंड इसकी जो प्राइस है वो जाएगी लगभग दो लाख दस हज़ार तक ऑन रोड। एंड जो आर वन फाइव की प्राइस जाती है वो भी दो लाख तीस हज़ार के करीब जाती है, तो लगभग दस बीस हज़ार का फ़र्क होगा, बट ऑलमोस्ट सिमिलर नहीं बोल सकते। तो इसलिए जो है मैं बोलूँगा आर एस टू हंड्रेड थोड़ी सी चीप होने वाली है एंड जो है वैल्यू फॉर मनी भी होने वाली है। टू हंड्रेड सी सी बाइक है तो सीधी सी बात है वन फिफ्टी से तो कहीं कंपटीशन, लेकिन फिर भी जो है टॉप एंड में कई बार आर वन फाइव हरा देती है आर एस को, बट इनिशियल में जो है नहीं हरा सकती। तो चलिए यार ये थी तीन बाइक जिनके लिए आप लोग वेट कर सकते हो 2023 में। बाकी इसको भी आपके डाउट्स हो नीचे कमेंट करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you guys.